जाते हैं देखें जी 14 करोड सिख हैं जी एक करोड किश्मीरी हैं जी और 30 करोड वहाँ पे अंडिया में मुसल्मान हैं अब 15 वो हो गे हैं और 30 यह हो गे हैं 45,000 मुसल्मान हो गे हैं अगर सिख भी हमारे साथ होंगे इंशालत ओ भोजड़ी वाले चाचा एक सिख सवालाग के बराबर होता है तुम्हारे लिए सिर्फ हमारे सिख भाई यह काफी है मुसलमानों से बाद में निपड लेना पहले अपनी गिंती ठीक कर लो और अपने पॉपलेशन को ठीक कर लो और अपने दिमाग को ठीक कर लो मुसल्मानों से और हिंदुस्तान के मुसल्म इमानों से बाद में निपड लेना फौजी यहां भी रहते हैं जो मुसल्म इमान है और अपने देश अपने हिंदुस्तान को प्यार करते है उन्हें हमने हिज़द दी है उन्हें अपने सर्बे बिठा है उन्हें इमरान खान ने हिज़द दी है पाकिस्तान ने उन्हें इज़द दी है जनल बाजवा ने उन्हें इज़द दी है पास्पोज ने उनका इत्राम किया जी इंशालला ताला वो आप जंग में हमारे साथ ह क्या बोशडी वाले चाचा फिर से बोल दिया आपने तुम हमारे सीख भाईयों के बारे में क्यूं सोच रहे हो पहले अपने मुसलमानों को ठीक करो उनको दरजा दो उनको तो आज भी तुम मुहाजीर बोलके पुकारते हो उनका क्या चाचा जाओ आदे पेरिकबर में लटक चुके है अपनी इज़त को संभालो और अपने लोगों को संभालो हमारे बारे में बाद में सोच लेना है मुदी को सबग सिकाने का कैम आ गया इंशालला तलह 45 तरोड वांगे और 20 तरोड वांगे यहाए मुदी अप तेरी खैर नहीं इंशालला तलह हिंद्वा का नाम और निशान मित जाएगा दुनिया से यह बृत बड़ी कार्णाम ऑध्य बाद्वा का यह बहुत बरा कर्णाम ऑ़्म्राम खांग का यह किसी की सोट नहीं जाँ जाँ चआ हमारे पी-म मौधी के बारे में सोचने के तुमको जरूरत नहीं है نہ zo कुछ बोलने के जरूरत है उसके बारे में सोचके तुम्हारी आदी उमर तो कड़ गई अब तक तो कुछ नहीं उकाड़ पाए नहीं कभी जिन्दगी में उकाड़ पाऊगे और एक बात याद रखना हिंदुस्तान में जितने भी हिंदू है वो हमारे भाई है मैं भी मुसल्म इमान हूँ मुसल्मान हूँ मेरा नाम यासीन है और ये बात याद रखना कि मैं भी एक हिंदू कल्चर को पालने वारा हिंदू हूँ हिंदूस्तानी हूँ और एक हिंदू को मारने के लिए तुमको हम जैसे मुसल्म इमान से आगे गुजरना पड़ेगा हमारी लाशों से गुजरना पड़ेगा अगर हिम्मत है तो कभी आकर देखना जजबा और जुनून दोनों भी है दिखा देंगे और बता भी देंगे अभी जाओ अपने गरीबी को हटाओ और कुछ खा पी के आओ